नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मानस और क्या हाल है, कैसे हैं आप सब। आज से वीडियो सीरीज स्टार्ट होने वाली है Conic Sections की। ये जो पूरा सीरीज रहेगा इसमें लैंग्वेज जो रहेगा मैं पूरा हिंदी यूज करने वाला हूँ। और कई स्टूडेंट्स ने मुझे काफ़ी दिनों से बोल रखा था कि सर Conic Sections पे भी वीडियोस आप अपलोड करें हिंदी में। तो दोस्तों ये विश आपकी पूरी होने वाली है और अगले 10 से 15 दिन में सारे टॉपिक्स Conic Section से संबंधित, मतलब एलिप्स, पैराबोला, हाइपरबोला, ये सारी चीज़ें कवर हो जाएंगी। कौन-कौन से मेथड्स हैं जिनके जरिए हम इन कर्व्स को बना सकते हैं, और साथ ही आप लोग बहुत सारे एग्जाम्पल्स भी देखेंगे जो मैं कवर अप करने वाला हूँ। और लगभग एनडी भट्ट में जितने भी अनसॉल्व प्रॉब्लम्स हैं वो सारे के सारे इस वीडियो सीरीज में कवर हो जाएंगे। अच्छा, एक और बच्चों की शिकायत रहती है कि सर आपने Engineering Drawing सिर्फ इंग्लिश में अपलोड किया, हिंदी में तो अपलोड किया ही नहीं है। तो यार मैं एक चीज़ क्लियर कर देता हूँ, Engineering Drawing से संबंधित जैसे Orthographic Projection या फिर Projection of Point, Line, Plane, Solid, Section, ये सारे टॉपिक्स मैंने ऑलरेडी कवर कर दिए हैं हिंदी में। अगर आपने अभी तक नहीं देखे हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं उनके लिंक्स पुटअप कर दूंगा, आप जाके उन वीडियोस को भी देख सकते हैं। हाँ, वो वीडियोस थोड़े से लेंदी हैं, जैसे स्केल्स के जो वीडियोस हैं वो एक एक घंटे के हैं, Plane के वीडियो, Solid के वीडियो एक एक घंटे के वीडियोस हैं, लेकिन एक घंटे के वीडियोस में लगभग 4 से 5 प्रश्न मैंने कवर किए हैं, तो थोड़ा सा समय लगेगा। हो सकता है आप एक वीडियो को पूरे एक दिन में देख भी ना पाए, क्योंकि कोशिश करिए कि जब भी आप किसी वीडियो को देखते हैं साथ में आप उसको अपने ड्राइंग कॉपी या ड्राइंग शीट में पैरेलली बनाते चलें कि वीडियो खत्म होते होते आपका ड्राइंग भी रेडी हो जाए। तब आपको भी बहुत ही कॉन्फिडेंस फील होगा, क्योंकि एक बार आप वीडियो को पूरा देखेंगे फिर अपने आप से बनाने जाएंगे तो उसमें थोड़ा सा ज्यादा समय लग जाएगा। बेहतर यह है कि आप वीडियो को देखते जाएं और पैरेलली उसके साथ में ड्राइंग भी बनाते चलें, ठीक है। And all the guys who want to see these lectures in English, again I will put up those links in the description down below. Engineering drawing has been covered in this English language already, no problem whatsoever. तो चलिए गाइस आज शुरू करते हैं हम लोग Conic Section और क्या-क्या पढ़ने वाले हैं मैं आपको बता देता हूं। यहाँ पे सबसे पहले तो ये देखेंगे कि कोन क्या होता है और उसका जन्म कैसे हुआ। उसके बाद ये शब्द मेरे ख्याल में आप पहली बार सुन रहे होंगे या इसका हल्का सा जिक्र होता है 11वीं कक्षा में जब हम लोग Conic Section पढ़ते हैं, जिसमें हम लोग पढ़ते हैं सर्कल, एलिप्स, पैराबोला, हाइपरबोला के बारे में। तो यहां पर तो आप मेनली इक्वेशंस डेवलप करते हैं, जैसे x square by a square plus y square by b square is equal to one. ये किसका समीकरण है? ये एक एलिप्स का इक्वेशन जिसका कि मेजर और माइनर एक्सिस टू ए और टू बी के बराबर रहता है, तो बहुत ही मैथमेटिकल सेंस में रहता है। लेकिन यहां पर इस लेक्चर में हम सारी चीजों को बहुत ही बेहतरीन तरीके से विजुअलाइज करेंगे, बहुत मजा आने वाला है। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा, 10 से 15 मिनट का समय है, अच्छे से देख लीजिए, आपको Conic Section के बारे में सारी बातें क्लियर हो जाएंगी कि हर एक कर्व का जन्म कैसे होता है, एलिप्स का, पैराबोला का, हाइपरबोला का, ये सारी बातें अच्छे से समझ में आ जाएंगी अगर ये वीडियो आप अंत तक देखते हैं।
सेक्शन का मतलब क्या होता है? वेल, किसी भी सॉलिड को कट करने की प्रक्रिया को सेक्शन कहते हैं। एक तो ये नजरिया है। दूसरा, कट करने के बाद जो हिस्सा बचता है उसको भी हम लोग सेक्शन करते हैं। तो ये दो अलग अलग पॉइंट ऑफ व्यूज है या नजरिए हैं, पर्सपेक्टिव है, ठीक है। ये सारी चीजें हम लोग देखेंगे। कोनिक सेक्शन क्या होता है? वेल, कोनिक सेक्शन चार प्रकार के होते हैं, सर्कल, एलिप्स, पैराबोला और हाइपरबोला। कैसे उनका जन्म होता है ये मैं आपको बताऊंगा और बहुत ही शानदार डेमोन्स्ट्रेशन के थ्रू, वो भी एक सॉफ्टवेयर में। इसेंट्रिसिटी, मेरे ख्याल में आप सभी ने इसके बारे में हल्का फुल्का पढ़ाई कर रखा है। इलेवेंथ क्लास के कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में हम लोग इसेंट्रिसिटी से हमारा एक मेल झोल होता है, जिसमें हम सीखते हैं कि भाई इसेंट्रिसिटी ई बराबर होता है distance of point from focus divided by the distance of that same point from directrix. ये सारी बातें हम सीखेंगे और किस प्रकार से गणित को हम लोग ड्राइंग में बदल सकते हैं ये भी मैं आपको बताऊंगा जब मैं आपको जनरल मेथड पढ़ाऊंगा इसेंट्रिसिटी को अप्लाई करते हुए किस प्रकार से एलिप्स या फिर पैराबोला को हम लोग कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं। और फिर देखेंगे कि डेफिनेशंस क्या होते हैं, इसेंट्रिसिटी, ये सारी चीजें मैं बताऊंगा। क्योंकि कोनिक सेक्शन में क्या होता है, एलिप्स के लिए इसेंट्रिसिटी की अलग वैल्यू होती है, पैराबोला के लिए अलग वैल्यू होती है, हाइपरबोला के लिए भी अलग वैल्यू होती है। तो चलिए एक बहुत ही बढ़िया सा चित्र आपको दिखाता हूं, उस चित्र को देखें और उस चित्र को देख के आपको ये अंदाजा हो जाएगा कि हम लोग किस दिशा में आगे बढ़ रहे हैं। ये चीज को देखिए आप, अगर आप ध्यान से देखें, ये जो है ना, ये जो ट्रांसपेरेंट सा कटिंग प्लेन दिख रहा है या प्लेन दिख रहा है, उसको कहते हैं कटिंग प्लेन, इसको कहते हैं कटिंग प्लेन, ठीक है। तो ये जो कटिंग प्लेन है इतने हिस्से को कट कर रहा है, इतने हिस्से को कट कर रहा है, कोन के इतने हिस्से को कट कर रहा है। तो जितने हिस्से को भी वो कट करेगा ना, उस हिस्से को हम क्या बोलेंगे, सेक्शन बोलेंगे। और कटिंग प्लेन को कई सारी पुस्तकों में सेक्शन प्लेन भी कहा जाता है, तो मैं इसको सेक्शन प्लेन भी लिख सकता हूं। दूसरी बात, अगर आप देखेंगे कि कोन के सरफेस में जहां जहां पे उसको कट करेगा, एक बार यहां पे कट किया, यहां पे कट किया, यहां पे कट किया, उन सारे बिंदुओं को जब आप मिलाते जाएंगे, मिलाने पर एक कर्व आपको प्राप्त होगा। उस कर्व को हम लोग क्या कहते हैं, उस कर्व का नाम है कोनिक सेक्शन। इस परिस्थिति में ये जो कर्व हमको प्राप्त हुआ है इसको हम कहते हैं पैराबोला। ये बहुत ही रफ सेंस में आपको बता रहा हूं ये क्या हो रहा है यहाँ पे, ठीक है। यहां वाला उदाहरण देखें, यहां पर भी कटिंग प्लेन कट कर रहा है कोन को, तो कोन के बेसिकली दो हाफ्स हैं, तो इसको कहते हैं हम लोग डबल नैप्ड कोन कहते हैं। मैं आपको समझाऊंगा कि इसका जन्म कैसे होता है, ये भी हम लोग देखेंगे। अभी फिलहाल के लिए आप इतना याद रखें, काटने की प्रक्रिया को हम लोग सेक्शनिंग कहते हैं, साथ में जिस प्लेन से हम लोग कट करते हैं उसको हम लोग कहते हैं कटिंग प्लेन या फिर सेक्शन प्लेन, और जितना क्षेत्रफल या एरिया कॉन्टैक्ट में आता है उसको हम कहते हैं सेक्शन, और उस एरिया का जो आउटर मोस्ट पोर्शन है या सरकमफ्रेंस, सरकमफ्रेंस तो नहीं कहना चाहिए, ये जो पेरीफेरी है, ये जो पोर्शन है, इसको हम लोग कहते हैं एक कर्व। और कभी वो कर्व आपको मिलेगा पैराबोला, कभी मिलेगा एलिप्स और कभी हाइपरबोला, और कभी आपको सर्कल भी मिलेगा। सर्कल भी एक प्रकार से एक कोनिक सेक्शन है। तो एक पर्टिकुलर केस रहता है कोनिक सेक्शन का जब हम लोग को वो सर्कल प्राप्त होता है, तो सर्कल का वो वो भी एक डेफिनेशन है।
ठीक है, तो कार्यक्रम को आगे बढ़ाएं। अच्छा, आगे बढ़ाने से पहले ये जो पोर्शन है ना, इसको हम कहते हैं एपेक्स। और एक और चीज अगर आप ध्यान से देखें, ये बहुत सारे पॉइंट्स हैं, इसके जो आउटर सर्कमफ्रेंस है उसमें बहुत सारे पॉइंट्स हैं। उन पॉइंट्स को जब हम लोग एपेक्स से जोड़ते हैं तो एक लाइन बनती है। ये इस प्रकार से लाइन बनती है। कुछ अच्छे से मैं नहीं बना पा रहा हूं, टेंशन मत लीजिए। ये जो लाइंस है ना, इनको कहते हैं हम जनरेटर्स। तो दोस्तों अगर आप जरा सोच के देखें कि भाई एक कोन में कितने जनरेटर्स होंगे, तो भाई सर्कल के परिधि में या फिर सर्कमफ्रेंस में तो इन्फिनिट पॉइंट्स हो सकते हैं, अनंत बिंदु हो सकते हैं। उसी प्रकार से आप कह सकते हैं कि अगर अनंत बिंदु हैं तो अनंत रेखाएं होंगी या लाइंस होंगी। तो द जनरेटर्स आर इनफाइनाइट. अगर कोई आपसे पूछता है कि भाई ये कोन में कितने जनरेटर्स होते हैं तो वो आप गिन नहीं सकते, तो आप क्या बोलेंगे, there are infinite generators in a cone. सबसे पहली चीज, ये कुछ कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स थे कोन से रिलेटेड। अब चलिए सेशन को आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं क्या हो सकता है। चलिए सबसे पहले देखेंगे कि एक डबल नैप्ड कोन क्या होता है और इसका जन्म कैसे होता है। तो देखिए यहाँ पे हम लोगों ने लिया है दो right angle triangle. Right angle triangle एक ऐसा ट्रायंगल होता है जिसमें एक एंगल जो होता है नब्बे डिग्री का होता है, इसीलिए उसको राइट एंगल कहा जाता है। तो यहाँ पे हम लोगों ने क्या किया है, दो राइट एंगल ट्रायंगल्स को बैक टू बैक लगाया है, ठीक है। उसको एपेक्स के माध्यम से इंटरमीडिएट रखते हुए हम लोगों ने उसको जोड़ दिया। हम लोग क्या करेंगे अब उसको, ये जो एक्सिस है ना, इसके अबाउट, ये जो लेंथ है ब्लैक कलर में जो मैंने बनाया है, इसके अबाउट हम लोग इसको क्लॉक या एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करेंगे, ठीक है। अच्छा, ये नब्बे डिग्री एंगल है। रोटेट करने पर वो क्या करेगा, कुछ वॉल्यूम को स्वीप करेगा। जो वॉल्यूम को वो स्वीप करेगा ना, उसी को हम कहते हैं क्या, एक डबल लैप्ड कोन। अब देखिए यहाँ पे डबल क्यों कहा गया है, क्योंकि इसमें दो पोर्शन है, एक अपर और एक लोअर, तो दोनों को मिला के कहा गया डबल। तो डबल नैप्ड, राइट, राइट मतलब राइट एंगल से बना हुआ है, सर्कुलर कोन गोल घुमाने से बना है, और क्या बना है, शेप कोन, तो इसलिए इसका नाम है right double napped right circular cone. तो ये तो हो गई कहानी कोन की, कोन के जन्म की। अब हम लोग दोस्तों एक सॉफ्टवेयर के जरिए समझने का प्रयास करते हैं कि कोन को अलग-अलग तरीके से काटने पर कैसे हम लोग को अलग-अलग कर्व्स का जन्म होता है। चलिए देखते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देखें, हमारे सामने है एक double napped right circular cone. तो सबसे पहले मैं दिखाता हूं कि सर्कल का जन्म कैसे होता है। एंड बाय द वे, ये जो पॉइंट है उसको हम कहते हैं एपेक्स, और इसमें बहुत सारे लाइंस हैं जो कि एपेक्स को सरकमफ्रेंस या परिधि के बिंदुओं से कनेक्ट करते हैं। उन लाइंस का नाम है जनरेटर्स, ऊपर में भी और नीचे में भी ऐसे इन्फिनिट जनरेटर्स होते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि सर्कल का जन्म कैसे होता है। तो ये देखिए, सर्कल का जन्म होगा कुछ ऐसे। ये देखिए, यहां पे अगर मैं इसका फ्रंट व्यू बनाऊं तो फ्रंट व्यू कुछ ऐसा होगा। तो ये अगर बेस मानते हैं आप इसको, डबल नैप्ड डी आर सी सी, ठीक है, अगर इसको बेस माने तो बेस के अगर बिल्कुल पैरेलल कट करेंगे, जो ब्लू कलर से है ना, ये है कटिंग प्लेन। अगर बिल्कुल पैरेलली कोन को कट करते हैं और वो कटिंग प्लेन सारे जनरेटर से होके गुजरता है, सारे जनरेटर से गुजर रहा है, साथ में वो बेस के पैरेलल भी है, ऐसी परिस्थिति में आपको जो जो ये सारे पॉइंट्स जो हैं उनको जब आप जोड़ेंगे तो आपको जो कर्व प्राप्त होगा उसको हम क्या बोलेंगे, उसको हम लोग बोलेंगे एक सर्कल। ध्यान रखें सर्कल का कंडीशन, सर्कल का कंडीशन ये है कि भाई कटिंग प्लेन जो है वो बेस के बिल्कुल पैरेलल रहेगा। ये देखिए बेस के बिल्कुल पैरेलल रहेगा, साथ में वो सारे जनरेटर्स को कट करेगा। कट करने पर जितने भी पॉइंट्स हैं उनको जब आप जोड़ लेंगे तो जो आपको कर्व मिलेगा वो कर्व एक सर्कल है, आप कह सकते हैं, बिल्कुल सही है। ठीक है, इस सेक्शन को हम लोग क्या कहेंगे, this conic section is a circle. अब कई लोग सोच सकते हैं यार इंग्लिश में इसकी परिभाषा क्या होगी, तो it may be defined as the section obtained when the cutting plane is parallel to the base and passes through all the generators. मतलब एक ऐसा कर्व प्राप्त होता है जब कटिंग प्लेन बेस के बिल्कुल समानांतर हो और साथ में साथ में सारे जनरेटर से होके गुजरता हो। ठीक है, तो ये तो हो गई बात किसकी, सर्कल की। अब थोड़ा सा मैं कटिंग प्लेन के ओरिएंटेशन को बदलता हूं और आप समझ पाएंगे कि एलिप्स क्या होता है। जरा यहां पे ध्यान से देखें, अगर ये पैरेलल नहीं होता, अगर ये बेस के पैरेलल नहीं होता, मान लीजिए ये कुछ एंगल बना रहा हो ऐसा करके, ठीक है, ये कुछ एंगल बना रहा हो, ऐसी परिस्थिति में आपको जो कर्व प्राप्त होगा ये कहलाएगा एक एलिप्स। ये एक ये ये देखिए देखिए एलिप्स का प्रोफाइल किस प्रकार से चेंज हो रहा है, देख सकते हैं आप। ठीक है, तो अगेन एलिप्स के लिए क्या कंडीशन है कि जो कटिंग प्लेन है, पहली बात कटिंग प्लेन जो है बेस से कुछ ना कुछ एंगल जरूर बनाएगा। ठीक है, अगर पैरेलल रहेगा तो वो फिर सर्कल बन जाएगा। अगर कटिंग प्लेन बेस से कुछ एंगल बना रहा है और अगर सारे के सारे जनरेटर्स कट हो रहे हैं, अगर आप ध्यान से देखें यहाँ पे सारे जनरेटर्स कट हुए हैं, ठीक है, तो आउटर में जितने भी पॉइंट्स हैं सबको आप जब जोड़ेंगे तो आपको जो कर्व मिलेगा उसको आप क्या बोलेंगे, इलिप्स बोलेंगे। देखिए ये देखिए, मैं थोड़ा सा एंगल को और बढ़ाता हूँ, ये देखिए बहुत शानदार दिख रहा है यहाँ पे। ये जो प्रोफाइल है ये क्या कहलाएगा, ये एक इलिप्स कहलाएगा। तो ये हो गई इलिप्स की परिभाषा। Again it may be defined as the curve obtained when the cutting plane is inclined and at the same time passes through all the generators. एक ऐसा सेक्शन जो कि कटिंग प्लेन जब इंक्लाइंड रहता है और साथ में सारे जनरेटर से पास होता है, तब जो वो कर्व हमको प्राप्त होता है उसको हम क्या कहते हैं, we call it an ellipse. ठीक है, अब चलिए सेशन को और आगे बढ़ाते हैं। अब जरा देखते हैं कि भाई पैराबोला क्या होता है और हाइपरबोला क्या होता है। बड़े ध्यान से देखना है आपको यहाँ पे। तो चलिए देखते हैं पैराबोला क्या होता है। ओके, तो इसका जरा मैं फ्रंट ऑन विजन ऑन कर देता हूं। ये हो गया फ्रंट, ठीक है, जरा ध्यान से देखें, इसके एंगल को और चेंज करते हैं और इसको थोड़ा सा मैं नजदीक ले जाता हूँ, इसको मैं अपने नजदीक लाता हूँ। एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, ये ये बहुत अच्छे, थोड़ा सा इसको, हाँ, और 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 आप देखेंगे कि यहाँ पे सबसे राइट हैंड साइड में एक जनरेटर है और अभी जो कटिंग प्लेन की परिस्थिति है ये इस जनरेटर के बिल्कुल कटिंग प्लेन पैरेलल हो गया है। तो ये कहलाती है कंडीशन पैराबोला का। ध्यान रखें, जब कटिंग प्लेन किसी भी एक हाफ को, डबल नैप्ड कोन है, या तो ऊपर वाले हाफ को कट करेगा या फिर नीचे वाले हाफ को कट करे, कट करेगा। मैं ये मान के चल रहा हूं कि अभी इस कंडीशन में अपर हाफ को वो कट कर रहा है, साथ में जितने भी जनरेटर्स हैं अपर हाफ में उनमें से कोई एक जनरेटर ऐसा है जिसके रिस्पेक्ट में ये कटिंग प्लेन क्या है, पैरेलल है। ऐसी परिस्थिति में जो कर्व हमको मिलेगा वो कहलाएगा पैराबोला। ये देखिए, ये देखिए, ये जो कर्व है ये क्या कहलाएगा, ये पैराबोला कहलाएगा। मैं फिर से इसका डेफिनेशन बता देता हूं। Parabola is the curve obtained when the cutting plane is inclined, okay, but at the same time it is parallel to any one generator. किसी भी एक जनरेटर के रिस्पेक्ट में वो बिल्कुल समानांतर है और किसी भी एक हाफ को वो कट करेगा, या तो वो अपर हाफ को कट करेगा या फिर वो लोअर हाफ को कट करेगा। ये देखिए यहाँ पे लोअर हाफ को कट कर रहा है तब भी पैराबोला मिलेगा, अपर हाफ को कट करेगा तब भी पैराबोला मिलेगा। ठीक है, तो इसमें दो बातों का आपको ख्याल रखना पड़ेगा, एक हाफ को कट करेगा, साथ में अनंत में से कोई भी एक जनरेटर ऐसा होगा जिसके वो पैरेलल रहेगा। अगर ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाई होती हैं, ऐसी परिस्थिति में जो कर्व हमको मिलेगा वो कहलाएगा एक पैराबोला। ठीक, अब आपके दिमाग में प्रश्न उठ सकता है कि भाई हाइपरबोला क्या होता है, क्योंकि दोनों के शेप जो है वो काफी कुछ मिलते जुलते हैं, ये एक बेसिक कंफ्यूजन रहता है लोगों के दिमाग में। तो चलिए मैं वो कंफ्यूजन को भी दूर कर देता हूं और आपको बताते हैं हाइपरबोला क्या होता है। हाइपरबोला के लिए सबसे पहला कंडीशन जो आपको याद रखना है कि भाई इसमें कटिंग प्लेन जो है वो दोनों हाफ से पास होगा, अपर हाफ से भी पास होगा और लोअर हाफ से भी पास होगा। तो कहानी कुछ दोस्तों, कहानी कुछ ऐसी नजर आएगी, अपर हाफ से भी और लोअर हाफ से भी। ये देखिए एंगल तो कुछ ना कुछ बना रहा है, लेकिन अपर हाफ और लोअर हाफ दोनों से पास होगा। ऐसी परिस्थिति में ये जो कर्व मिलेगा आपको, ये क्या कहलाता है, हाइपरबोला कहलाता है। अब कुछ लोग सोच रहे होंगे कि भाई ये तो दो कर्व मिल रहे हैं, ये दो कर्व नहीं है, ये दोनों को मिला के एक सिंगल कर्व है, इन दोनों को मिला के एक सिंगल हाइपरबोला कहा जाता है। ठीक है, बात क्लियर हो गई। अच्छा, इसमें इसका जरा मैं फ्रंट ऑन चालू कर देता हूं तो यहाँ पे आप साफ साफ देख सकते हैं, ये ये देखिए कुछ ना कुछ एंगल बना रहा है, ये कुछ एंगल बना रहा है वर्टिकल से या हॉरिजॉन्टल से या बेस से, कुछ ना कुछ तो एंगल बन रहा है। ऐसी परिस्थिति में ये जो मिला आपको क्या मिला, हाइपरबोला मिला। कुछ लोग सोच सकते हैं कि भाई एक और परिस्थिति हो सकती है, हो सकता है कि ये बिल्कुल ऐसा हो, वर्टिकल हो, तो वर्टिकल होने पे भी आप क्या मिल रहा है, हाइपरबोला मिल रहा है, क्योंकि ये दोनों हाफ पास हो रहे हैं। और वर्टिकल के केस में ये प्रोफाइल और ये वाला प्रोफाइल, टॉप और बॉटम प्रोफाइल बिल्कुल सेम टू सेम रहेंगे, एग्जैक्ट कॉपी रहेंगे एक दूसरे के। तो इस किस्म के हाइपरबोला को एक स्पेशल नाम दिया गया, इसका नाम है रेक्टेंगुलर हाइपरबोला। तो आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है कि भाई रेक्टेंगुलर हाइपरबोला क्या कहता है, तो उस केस में आप ध्यान रखेंगे, अगर आप दोनों कोन के दोनों हाफ से कटिंग प्लेन पास हो रहा है और साथ में बेस के रिस्पेक्ट में कटिंग प्लेन 90 डिग्री पे है या फिर कटिंग प्लेन जो है एक्सिस के पैरेलल है, ऐसी परिस्थिति में जो कर्व उत्पन्न होता है वो क्या कहलाता है, एक रेक्टेंगुलर हाइपरबोला कहलाता है। और हाइपरबोला की बेसिक कंडीशन आपको याद रखनी है, अपर हाफ और लोअर हाफ दोनों से कटिंग प्लेन गुजरना चाहिए।
ठीक है, तो मेरे ख्याल में काफी कुछ चीजें क्लियर हो गई हैं। सबसे पहले हम लोगों ने देखा सर्कल बेस के पैरेलल कट करेगा, सारे जनरेटर से गुजरेगा तो क्या कहलाएगा वो सर्कल। कुछ एंगल पे इंक्लाइंड रहेगा और सारे जनरेटर से पास होगा तब बनेगा एलिप्स। किसी भी एक जनरेटर के पैरेलल रहेगा तो कहलाएगा पैराबोला, और अगर दोनों हाफ से पास होगा, अपर और लोअर हाफ, साथ में कुछ एंगल बना रहा है वो, ठीक है, ऐसी परिस्थिति में वो कहलाएगा हाइपरबोला। उसमें भी एक स्पेशल केस है कि अगर बेस के कटिंग प्लेन अगर बेस के बिल्कुल 90 डिग्री के कोण पे है, जैसा कि यहां पे है, ऐसी परिस्थिति में कौन सा हाइपरबोला कहेंगे? This is a special type of hyperbola, इसका नाम है रेक्टेंगुलर हाइपरबोला। और इसमें भी काफी सारी चीजें आती हैं। एक प्रॉब्लम रहेगा सेपरेटली मैं बताऊंगा आपको, वो जिसमें कि हम लोग एसिम्प्टोट ड्रॉ करना भी सीखेंगे, ठीक है। वेल, एसिम्प्टोट एक ऐसी लाइन होती है जिसका कर्व से साथ संपर्क या मिलन जो होता है इन्फिनिटी अनंत में होता है। तो मैं वो सब चीज आपको सिखाऊंगा, उसको कैसे ड्रॉ कर सकते हैं, हाइपरबोला को कैसे ड्रॉ कर सकते हैं, ये सब चीजें जो हैं आप आने वाले लेक्चर्स में देखने वाले हैं। तो अगले 10 से 15 दिन तो आप मान के चलिए डेली आपको वीडियोस देखने हैं और वीडियो को पूरा अंत तक देखना है। हर वीडियो 5 से 10 मिनट का रहेगा, बिल्कुल आपका समय वेस्ट नहीं होगा। और हाथों हाथ उसको ड्राइंग शीट में आप बना भी लीजिए या ड्राइंग कॉपी में बना लीजिए, ठीक है। तो ये बात तो क्लियर हो गई। अब सेशन को फिर से आगे बढ़ाते हैं और थोड़ा सा समराइज कर लेते हैं। तो सबसे पहला केस हम लोगों ने देखा, ये क्या है? ये है एलिप्स, बहुत ही सिंपल सा केस है, ठीक है। तो मैं यहां पे लिख देता हूं फटाफट, ये जो केस है ये है एलिप्स। कटिंग प्लेन जो है, कटिंग प्लेन जो है कुछ एंगल बना रहा है किसके रिस्पेक्ट में, बेस के रिस्पेक्ट में, साथ में ये सारे जनरेटर से पास हो रहा है, पासेस थ्रू ऑल जनरेटर्स, ठीक। अब ये जो है एक स्पेशल केस है, ये एलिप्स का स्पेशल केस है बोल सकते हैं आप। तो यहाँ पे जो कटिंग प्लेन है ये बेस से कितना एंगल बना रहा है, शून्य का, और साथ में क्या है, सारे पासेस थ्रू ऑल जनरेटर, सारे जनरेटर से भी पास हो रहा है। तो ये हो गया एलिप्स और ये हो गया circle, special case of an ellipse आप कह सकते हैं। दूसरा देखते हैं, ये जो है अपर हाफ, अपर हाफ से भी पास हो रहा है, लोअर हाफ से भी पास हो रहा है, दोनों से पास हो रहा है, ठीक है। ऐसी परिस्थिति में जो आपको कर्व मिलेगा, इस कर्व को आप क्या कहते हैं, इसको हम बोलेंगे हाइपरबोला। हमेशा याद रखें हाइपरबोला क्या है, एक ऐसा कर्व है जो कब प्राप्त होता है, जब कटिंग प्लेन अपर और लोअर हाफ दोनों से गुजरता हो या पास होता हुआ। दूसरा, यहां पे भाई अपर और लोअर हाफ से पास तो हो रहा है, ये वाला कंडीशन जो है ये तो लागू होगा ही, साथ में कटिंग प्लेन जो है ये बेस के परपेंडिकुलर है, या फिर एक और तरीका है, एक और नजरिया है जिससे आप इसको आ, बता सकते हैं, ये एक्सिस के पैरेलल है। दोस्तों यहां पे कहीं ना कहीं एक्सिस बनेगा ना, ये एक्सिस बनेगा, तो कटिंग प्लेन क्या है, ये जो कटिंग प्लेन है ये एक्सिस के बिल्कुल समानांतर है या पैरेलल है। अगर ऐसी परिस्थिति उत्पन्न होती है तो जो कर्व हमको मिलेगा वो कहलाएगा एक हाइपरबोला या फिर एक रेक्टेंगुलर हाइपरबोला कहलाएगा। तो नामकरण लिख देता हूं यार मैं, इसको कहेंगे रेक्टेंगुलर हाइपरबोला, और ये इन जनरल एक हाइपरबोला है। और आगे बढ़ते हैं सेशन में, ये क्या है, मेरे ख्याल में अब आपको समझ में आ गया होगा। ये जो आउटर मोस्ट पोर्शन है ना, ये है जनरेटर, और अगर आप ध्यान से देखें यहाँ पे कटिंग प्लेन है, ये, ये ऐसा करके कटिंग प्लेन है, ये कैसा है, parallel to any one generator, और एक ही हाफ से पास होगा at a time, at a time it is going to pass through any one half, किसी भी एक हाफ से पास होगा, pass through any one half, any one half. तो ऐसी परिस्थिति में जो आपको कर्व मिलता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, वी कॉल इट पैराबोला। बहुत ही सरल है, ठीक है, ये है, ये थ्री डी व्यू है उसका। तो मेरे ख्याल में एक विजुअलाइजेशन की सेंस में अगर हम लोग बात करेंगे तो आपको काफी कुछ चीजें क्लियर हो गई हैं कि कटिंग प्लेन को किस प्रकार से हम लोग रखने से किस प्रकार के कर्व डेवलप कर सकते हैं। तो चलिए अब थोड़ा सा गणित को मैं लेके आता हूं यहाँ पे। तो दो चीजों का आप याद रखेंगे। तो देखिए सबसे पहले एलिप्स को मैथमेटिकली कैसे हम लोग डिफाइन कर सकते हैं ये मैं आपको बताया था। तो ये तो क्या हो गया एक्सिस, ये हो गया कटिंग प्लेन, ठीक है। ये जो एंगल है ना दोस्तों, इस एंगल को कहते हैं हम लोग सेमी वर्टिकल एंगल। चलिए इसको रहने दीजिए, आप ये मान के चलिए आउटर मोस्ट जनरेटर जो है, ये जो जनरेटर है एक्सिस के साथ जो एंगल बना रहा है उसको अल्फा कहते हैं, और ये जो कटिंग प्लेन है एक्सिस के साथ जो एंगल बनाएगा उसको थीटा कहते हैं। तो इलिप्स की कंडीशन ये है, थीटा का वैल्यू जो है हमेशा अल्फा से ज्यादा रहेगा, लेकिन किससे कम रहेगा, पाई बाय टू से कम रहेगा। थीटा का जो वैल्यू है हमेशा अल्फा से ज्यादा रहेगा और पाई बाय टू से कम रहेगा, ठीक। अगर ये मैथमेटिकल कंडीशन फॉलो होती है, ऐसी परिस्थिति में जो आपको कर्व मिलेगा वो कहलाएगा इलिप्स। तो देखिए ये जो रेंज है ना, अगर मैं बिल्कुल यहां पे ले आऊं तो थीटा कितना हो जाएगा, 90 डिग्री। 90 डिग्री अगर वो बनता है, ऐसी परिस्थिति में आपको जो इलिप्स मिलेगा वो कहलाएगा एक सर्कल। इलिप्स का जो रूप आपको मिलेगा वो कहलाएगा एक सर्कल, जिसमें कि मेजर और माइनर एक्सिस दोनों सेम हो जाएंगे। अच्छा, एक और प्रश्न आपके दिमाग में आ सकता है कि भाई ठीक है, यहां ये, ये इक्वल टू साइन नहीं लगा है ना, मतलब पाई बाय टू और अल्फा ये दोनों के दोनों नॉट इंक्लूडेड है। ध्यान रखिए, थोड़ा सा यहाँ पे मैथमेटिक्स है, तो अगर ऐसा ब्रैकेट करके लिखते हैं तो ये नॉट इंक्लूडेड वाला है, नॉट इंक्लूडेड। अगर मैं ये वाला ब्रैकेट यूज करता हूं तो फिर वो इंक्लूडेड वाला केस है, ठीक है। तो एक बात तो क्लियर हो गई, थीटा का वैल्यू जो है अल्फा से ज्यादा होगा और थीटा का वैल्यू जो है पाई बाई टू से कम होगा। अगर ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाई होती है तो हमको जो मिलता है वो एक एलिप्स। एक सेकेंड, अच्छा ये तो हो गया मैथमेटिकल सेंस में। एक और केस देखते हैं, पैराबोला क्या होता है। तो यहाँ पे देखिए आप, एक्सिस हो गया, ये कटिंग प्लेन हो गया, कटिंग प्लेन जो एंगल बनाता है उसको हम लोग कहते हैं थीटा, और यहाँ पे ये जो एंगल बनता है कोन का एंगल कह लीजिए आप, ये हो गया अल्फा। तो इन दोनों के बीच में क्या रिलेशन होना चाहिए, तो ये तो बड़ा ही सिंपल है। अगर थीटा और अल्फा दोनों सेम हो गए तो क्या बन जाएगा, एक पैराबोला बन जाएगा। जब तक थीटा अल्फा से बड़ा रहेगा क्या बनेगा, एलिप्स बनेगा, लेकिन पाई बाय टू से उसको कम भी रहना पड़ता है, ठीक है, ओके। तो ये हो गया पैराबोला। ओके, तो यहाँ से दो चीजें निकल के आती हैं। अब ये वाला कंडीशन को याद रखो, थीटा का वैल्यू जो है अल्फा से ज्यादा रहेगा, पाई बाय टू से कम रहेगा। तो प्रश्न उठ सकता है कि भाई जब अल्फा के बराबर होगा तब क्या होगा, तो पैराबोला बनेगा। अच्छा, तो जब पाई बाय टू के बराबर हो जाएगा तो क्या बनेगा, तो एक सर्कल बनेगा, मतलब बिल्कुल ये फ्लैट हो जाएगा, हॉरिजॉन्टल बन जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ये इसको देखिए आप हाइपरबोला को, एक्सिस, ये हो गया अल्फा, ये हो गया कटिंग प्लेन, ये हो गया कटिंग प्लेन। तो यहाँ मैंने ये कौन सा हाइपरबोला है, ये जो हाइपरबोला मैंने बनाया है ये एक प्रकार से मैंने रेक्टेंगुलर हाइपरबोला बनाया है। कारण ये है क्योंकि ये कटिंग प्लेन जो है बेस के साथ जो एंगल बना रहा है वो है 90 डिग्री, या फिर इसको आप एक और नजरिया है उससे भी देख सकते हैं, कटिंग प्लेन जो है एक्सिस के बिल्कुल पैरेलल, ठीक है, दोनों तरीके से। तो ये क्या बनेगा, एक रेक्टेंगुलर हाइपरबोला। तो आप देख लें थीटा का वैल्यू कितना रहेगा, जीरो रहेगा। ये जीरो नहीं लिखना चाहिए मुझे, थीटा हाँ जीरो रहेगा, क्योंकि थीटा एंगल किससे बन रहा था, जरा मैं पीछे जाता हूं, थीटा जो एंगल था ये किससे बन रहा है, एक्सिस से बन रहा है। अब आप क्या बोल सकते हैं, ये जो अब बिल्कुल एंगल वो नहीं बना पाएगा, ये एंगल आप मेजर कर सकते हैं क्या नहीं, ये तो पैरेलल हो गया, तो थीटा कितना रहेगा, जीरो रहेगा। एक और केस देख लें आप लोग यहाँ पे, ये क्योंकि दोनों हाफ से पास कर रहा है, अपर हाफ से भी पास कर रहा है, लोअर हाफ से भी पास कर रहा है, दोनों से पास करेगा तो जाहिर सी बात है हमको क्या मिलेगा, एक जनरल सेंस में क्या मिलेगा, एक हाइपरबोला मिलेगा। तो दोस्तों ये सारी बातें थी जो आज के वीडियो में मैं डिस्कस करना चाहता था आपके साथ, ठीक है। और अगले वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं जनरल मेथड के बारे में, जिसमें मैं आपको सिखाऊंगा जनरल मेथड के जरिए, मतलब इसेंट्रिसिटी, फोकस, डायरेक्ट्रिक्स, ये सब के थ्रू, जो कि आप मैथमेटिक्स में ग्यारहवीं कक्षा में ऑलरेडी देख चुके हैं, इन सब के जरिए हम लोग कैसे एक एलिप्स को कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं, ये सारी बातें और ये सारा डेमोन्स्ट्रेशन मैं आपको सिखाऊंगा अगले लेक्चर में, तो बिल्कुल मिस मत करिएगा, ठीक है। तब तक के लिए thanks for watching and all the very best in life. Enjoy.